Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friend, this video is all about don't buy these fifteen plants from nursery in the month of March. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको पंद्रह ऐसे पौधे दिखाऊंगी जिन्हें आपको इस मंथ बिल्कुल भी बाय नहीं करने चाहिए, क्योंकि इसमें maximum plant annual by nature होंगे। जैसे कि पहला जो आप प्लांट देख रहे हो ये है क्राउन डेजीज के, जिसे annual क्राइसेंथेमम के भी नाम से जाना जाता है। और फ्रेंड्स, ये पिछले मंथ की फ्लावरिंग है। फरवरी मंथ में इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो रही थी, लेकिन करंट कंडीशन मेरे plants की इस तरीके से है कि मैंने अब इन plants को हटा भी दिया है, क्योंकि इनमें सीड्स भी बन गए हैं और धूप इतनी ज़्यादा तेज़ है कि दो बार पानी डालने के बावजूद इनकी पत्तियां जो हैं वो बिल्कुल मुरझाने से लगती हैं। तो इस वजह से मैंने इनके जो स्पेंट flowers थे कुछ रख लिए हैं ताकि मैं नेक्स्ट सीज़न में इन्हें फिर से लगा सकूं। तो आपको ये plants बिल्कुल भी बाय नहीं करने, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि nursery वाले जो ये इस तरीके के विंटर plants हैं या फिर annual plants हैं उनको शेडी एरिया में रख देते हैं, तो वो वहाँ पे तो फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करते हैं, लेकिन जब आप उनको अपने garden में लगाते हो लाकर, और जो भी इस समय टेम्परेचर चल रहा है, चूँकि March का टाइम है तो थोड़ा सा टेम्परेचर अब बढ़ना शुरू हो गया है। तो सेकेंड जो आप प्लांट है जो आपको नहीं बाय करना है वो है पिटूनिया। और ये वाला आप मेरा ब्लैक माम्बा पिटूनिया देख सकते हो फ्रेंड्स, इसको मैंने उठाकर शेड में रख दिया है क्योंकि इतनी ज़्यादा तेज़ धूप होती थी कि ये भी प्लांट मुरझा जाता था। तो अब आपको पिटूनियाज़ के प्लांट को बिल्कुल बाय नहीं करना। ऑल्दो आप देख सकते हो फ्लावरिंग ज़रूर हो रही है। इधर आप जो प्लांट नहीं बाय करोगे वो है जेरेनियम। जेरेनियम में भी फ्रेंड्स ये मेरा सीडलिंग से लगाया हुआ प्लांट है। कुछ plants में फ्लावरिंग ख़त्म हो गई है और कुछ में फ्लावरिंग हो रही है। तो अब आप इस प्लांट को भी बिल्कुल भी मत लेके आइएगा, क्योंकि फ्रेंड नर्सरीज़ पे plants इतने फ्रेशली दिखते हैं, हम एज अ बिगनर सोचते हैं कि ये plants अभी हमारे यहाँ काफ़ी टाइम तक के लिए लगे रहेंगे, फ्लावरिंग करेंगे, तो ऐसा नहीं है। जैसे ही आप ला लेके आओगे सीज़न बाय सीज़न plants भी चेंज होते हैं। तो अब इन विंटर plants को आपको नहीं लाना। आप ये पिटूनिया की भी कंडीशन को देख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट आपको नहीं खरीदना है वो है कैलेंडुला। फ्रेंड्स, आप करंट कंडीशन कैलेंडुला की देख सकते हो, फ्लावर का साइज़ भी इतना ज़्यादा छोटा सा हो गया है और अब इनके जो plants की आप पत्तियां भी देख लो इतनी ज़्यादा हेल्दी भी नहीं दिख रही हैं। तो इन plants को भी बिल्कुल बाय मत करिएगा, क्योंकि ये plants मेरे ओपन टेरेस में रखे हुए हैं, मैंने इनको शिफ्ट नहीं किया हुआ है। और इनको बचाना फ्रेंड्स बस यही है कि आप इनको सीड्स से बचा सकते हो, मतलब सीड्स आप इनके लेकर नेक्स्ट टाइम आप इनको लगा सकते हो, नहीं तो आप कुछ समय के लिए इनको शेडी एरिया में भी रख सकते हो। नेक्स्ट जो प्लांट आपको नहीं बाय करना है वो है वर्बीना का। आप करंट कंडीशन इस प्लांट की भी देख सकते हो। तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, कुछ plants में तो सुबह की धूप आती है फिर शाम की नहीं आती, लेकिन plants जो हैं अब ये वाले ज़्यादा चल नहीं पा रहे, तो इस वजह से इनको बिल्कुल भी बाय मत करिएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो फ्लावरिंग प्लांट आपको नहीं बाय करना है वो है डहेलियाज़ के। फ्रेंड, डहेलियाज़ में इस समय फ्लावरिंग तो बहुत अच्छे से हो रही है, आपको नर्सरीज पे इसके खिले खिलाए plants भी मिलेंगे, लेकिन इसको बिल्कुल बाय मत करिएगा। ये हार्डली इसी महीने लास्ट करेगी इसकी फ्लावरिंग, इसके बाद अप्रैल में तो इसमें फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं होती है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है प्रिमला का। आप इसकी भी करंट कंडीशन देख सकते हो, सारे flowers शेड हो चुके हैं, कुछ flowers फ्लैशली भी निकल रहे हैं, तो इसको भी आपको नहीं बाय करना है। इसे प्रिमरोज के भी नाम से जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है पेंजी के। पेंजी के फ्रेंड्स plants में आप देख रहे हो ऑल दो फ्लावरिंग तो ज़रूर हो रही है, लेकिन flowers का साइज़ भी छोटा हो गया है। तो अब आपके पास जो plants हैं बस आप उनको ही टाइमली पानी वगैरह दे दीजिए, इनको एडिशनल खरीदिए मत। आप देखिए फ्लावर के साइज़ छोटे हैं और उनके बहुत डेलिकेट होते हैं। मैंने तो उनको शेडी एरिया में रखा है, तब जाके ये plants अच्छे से फ्लावरिंग करने हैं। अगर आप फुल डे सनलाइट में रखोगे तो ये इनकी पेटल्स जो होंगी वो जल जाएंगी। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है एस्टर के। इसकी फ्रेंड्स ये पुरानी फ्लावरिंग, अगर आपको इस तरीके से नर्सरीज पे खिले खिलाए इसके plants मिल जाते हैं तो बिल्कुल भी बाय मत करिएगा इसको। तो अगर ज़्यादा तेज़ धूप मिलेगी तो ये बिल्कुल इसकी पत्तियाँ जो होती हैं वो जलना शुरू हो जाती हैं, तो इसको भी आपको बिल्कुल भी बाय नहीं करना है। और आप ये देख सकते हो इस तरीके के इसके flowers आते हैं। इस वजह से मैं आपको flowers के साथ ही दिखा रही हूँ कि आपको नहीं लाना है। और फ्रेंड्स ऐसा भी नहीं है, बहुत से ऐसे विंटर फ्लावरिंग plants हैं जैसे कि गजेनिया हो गया, इम्पेशंस हो गया, ये सब आपके फ्रेंड्स मई तक भी फ्लावरिंग करते हैं तो उनको आप ले सकते हो। लेकिन अब ये आप विंटर कॉस्मोस देख सकते हो, इसको भी बिल्कुल बाय मत करिएगा क्योंकि इनकी भी जो पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल मुरझा सी गई हैं। आप दो बार भी पानी डालोगे लाकर, लेकिन क्योंकि टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ सा गया है तो ये plants जो होते हैं इनको काफ़ी ज़्यादा सूदिंग वेदर पसंद होता है, थोड़ा सा ठंडा वेदर ये पसंद करते हैं। हवा भी इन्हें ठंडी पसंद है। अब तो हवा भी जो है वो तेज़ धूप की वजह से थोड़ी सी गर्म होने होने लगी, तो इस वजह से आप इन plants को भी मत बाई करिएगा। ये है विंटर कॉस्मॉस। अब आप समर कॉस्मॉस ला सकते हैं जिसमें ऑरेंज और येलो कलर के flowers खिलते हैं, इनको आप सीड्स के थ्रू बचा सकते हो नेक्स्ट सीजन के लिए। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है डॉग flowers के। ये भी प्लांट फ्रेंड्स अब आपको नहीं बाय करना है। इनकी भी अगर आपके पास अभी है तो इनकी लोकेशंस को सबको आप शिफ्ट कर दीजिए, थोड़े से सेमी शेड वाले एरिया में रखिए, तभी ये आपके पास थोड़ा लंबे समय तक फ्लावरिंग करेंगे। लेकिन nursery से बिल्कुल भी बाय मत करिएगा क्योंकि आने वाले टाइम में ये जाकर सूख ही जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है ऑर्नामेंटल केल। ये भी प्लांट फ्रेंड्स आप बिल्कुल भी आपके यहाँ अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा, तो इसे बेहतर है आप मत खरीदिएगा। अगर नर्सरीज पे आपको, फिर मैं ये करती हूँ ग्रीन नेट के नीचे वो लोग plants रखते हैं और पानी वगैरह थोड़ा सा अपनी देखभाल में अच्छे से उनके यहाँ फ्लावरिंग भी हो रही होती है, तो इसको देख के ये मत समझिएगा कि आप ये plants लाओगे तो लंबे समय तक आपके यहाँ चलेंगे, तो इसको भी आपको बिल्कुल भी नहीं बाय करना है। और इसके बाद जो फ्रेंड नेक्स्ट आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये हैं अजेलियाज के। फ्रेंड अजेलिया के जो plants होते हैं, अगर आप नॉर्थ इंडिया को बिलोंग करते हो या फिर ऐसे रीजन में रहते हो जहाँ पे धूप जो है वो फोर्टी डिग्री के ऊपर चली जाती है, मतलब जो गर्मी होती है स्पेशली, और धूप बहुत ज़्यादा तेज़ निकलती है, तो इस प्लांट को आप मत बाय करिएगा। अगर आपने ले लिया फिर आप इसकी लोकेशन बिल्कुल शेडी एरिया में रखिए। ये मेरे पास फ्रेंड plants थे, मैंने इसको फिर कभी नहीं बाय किया क्योंकि ये बारिश में जाके मेरे यहाँ ख़राब हो गया। इसने मई की गर्मी भी झेल ली, लेकिन बारिश में आते आते ये प्लांट ख़राब हो गया। तो अब आपको एजेलिया के भी plants को नहीं बाय करना, स्पेशली अगर आप बहुत ज़्यादा ऐसे जगह पे रहते हो जहाँ पे गर्मी बहुत पड़ती है तो मत ही बाय करिएगा, सेफ साइड। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो, ये बहुत ही खूबसूरत सिनरेरिया का प्लांट है। इसे भी फ्रेंड्स अब आपको बाय नहीं करना। अगर आपको इस तरीके से nursery पे ये खिले खिलाए बहुत खूबसूरत ये प्लांट देखने में लगता है, लेकिन अगर आपके यहाँ भी ऐसा एरिया नहीं है जहाँ पे आप इसे शेड प्रोवाइड करो, क्योंकि ये एक semi shade winter flowering plant होता है, शेड में ही ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और अगर आप चाह रहे हो कि इसको आप टेरेस पे रखना चाह रहे हो या फिर आप इसे अभी बाय भी करना चाह रहे हो तो मत बाय करिएगा, क्योंकि अब जो मौसम है गर्म है, शेड के नीचे भी रखेंगे तो उनको ज़्यादा जो गर्म हो, हवा होती है वो भी बर्दाश्त नहीं होती है। तो इस प्लांट को भी आपको इस समय March मंथ में बिल्कुल भी nursery से नहीं बाय करना। अब आप समर फ्लावरिंग plants को nursery से जाकर बाय करिएगा। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.